श्रीमत भगवद गीता यथारूप अध्याय दस श्लोक संख्या चौदा सल्वमेत द्रितम्मन्य यन्मामवद सिकेशवा नाहिते भगवन व्यक्तिम विदुल देवान दानवहा हे कृष्ण आपने मुझसे जो कुछ कहा है उसे मैं पून्तया सत्य मानता हूँ हे प्रभू ना तो देवतागण ना असुरगण ही आपके सरूप को समझ सकते हैं यहाँ पर अर्जुन इसकी पुष्टी करता है कि श्रदाहीन तता आसुरी प्रकरती वाले लोग कृष्ण को नहीं समझ सकते जब देवतागण तक उन्हें नहीं समझ पाते तो आदुनित जगत के तता खतित विद्वानों का क्या कहना भगवत किरपा से अर्जुन समझ गया कि परम सत्य कृष्ण हैं और वे संपूर्ण हैं अतहे हमें अर्जुन के पत का अनुसरन करना चाहिए उसे भगवत गीता का प्रमान प्राप्त था जैसा कि भगवत गीता के चतुर्त अध्याय में कहा गया है भगवत गीता के समझने की गुरु परमप्रा का हास हो चुका था अतहे है कृष्ण ने अर्जुन से उसकी पुनह स्थापना की क्योंकि वे अर्जुन को अपना परम प्रिय सखा अता भक्त समस्ते थे अतहे हैं जैसा कि गीतोग निशत की भूमिका में हमने कहा है भगवत गीता के सार को समझ सकेंगे और तभी कृष्ण को भगवान रूप में जान सकेंगे हरे कृष्ण